हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल एस एम आई आई पे। और दोस्तों, इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेके आते हैं और आपको फ्री ऑफ कॉस्ट निवेश की राय देते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक आयरन एंड स्टील कंपनी की, that is SUNFLAG iron and steel company. दोस्तों, इस स्टॉक में आज बहुत ही बढ़िया ब्रेकआउट देखने को मिल रही है। नियरली फोर परसेंट के अराउंड इस स्टॉक में तेज़ी देखने को मिल रही है और ये जो स्टॉक है hundred and nineteen point fifty rupees पे जो trade करता आपको दिख जाएगा। आइए देख लेते हैं कि इसके फंडामेंटल किस तरह के निकल कर आ रहे हैं, क्योंकि दोस्तों हम आपको यही राय देते रहते हैं कि आप कभी भी किसी स्टॉक में आंख बंद करके investment ना करें और अपना खुद का analysis करें और किसी भी कंपनी का रिसर्च वर्क करें, उसका बिजनेस मॉडल चेक करें, उसके फाइनेंशियल जानें, उसकी ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस देखें। और जो यदि दोस्तों आपका जो स्टॉक है वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है तो ही वो आपको अच्छे रिटर्न्स देगा और लॉन्ग टर्म में आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स देगा। तो आइए इस कंपनी के सारे फंडामेंटल एक एक करके जान लेते हैं। लेकिन सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हो, पहले इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक भी जरूर कर दें और इस वीडियो को आप अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। सो दोस्तों, आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले SUNFLAG iron and steel company के जो फंडामेंटल है एक एक करके देख लेते हैं। तो लास्ट फाइव डे की इस स्टॉक की परफॉर्मेंस देखिए, टेन पॉइंट फोर्टी फाइव परसेंट की गिरावट आपको देखने को इस स्टॉक में मिलेगी। तो पहले ये जो स्टॉक है आप देख सकते हो लोएस्ट सपोर्ट लेवल से रिकवरी शो कर रहा है। हंड्रेड एंड एट का इसका लोएस्ट सपोर्ट लेवल है, यहाँ से इस स्टॉक ने थोड़ा ट्रेंड रिवर्सल भी शो कर दिया है। यदि वन मंथ का चार्ट पैटर्न देखें तो बहुत ही बढ़िया ब्रेकआउट रैली इस स्टॉक में आपको देखने को मिलेगी। 88.34% के मल्टी बैगर रिटर्न्स वन मंथ में ही देखने को मिल जाएंगे। यदि इसका सिक्स मंथ का पैटर्न देखें 52.33% की रैली इस स्टॉक में देखने को मिलेगी। पहले इस स्टॉक में कंसोलिडेशन ही चल रही थी, बहुत ही रेंज बाउंड काम चल रहा था, लेकिन अब इस स्टॉक ने क्लियरली ब्रेकआउट पैटर्न जो है वो शो कर दिया है। और यदि इस स्टॉक का थोड़ा लॉन्ग टर्म का डाटा देखें, वन ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे 51% के रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे। और यदि फाइव ईयर का डाटा देखें 217% के मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यही इंडिकेशन होती है एक अच्छी कंपनी की। तो जो अच्छी कंपनीज हैं, जो अच्छे स्टॉक्स हैं, वो लॉन्ग टर्म में ज़रूर आपको जो है रिटर्न्स अच्छे बना के देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसमें लीनियरली रिटर्न्स देखने को मिले हैं। इनमें पहले आपको हंड्रेड के लेवल पर जो है करेक्शन भी देखने को मिली है, कभी रैली भी देखने को मिली है, लेकिन आजकल ज़रूर इस स्टॉक में अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम जो है वो देखने को मिल रहा है। तो मैक्सिमम डाटा देखें तो यहाँ पे भी आप देख के हैरान हो जाओगे कि यहाँ पे 3883% के मल्टी बैगर रिटर्न्स इस स्टॉक में देखने को मिल चुके हैं। तो यहाँ पे भी आपको नोट करके चलना होगा, कभी भी लीनियरली रिटर्न्स नहीं बने हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म की ग्रोथ हिस्ट्री इसकी बहुत ही इंटैक्ट है, बहुत ही पॉजिटिव है। तो आइए आगे बढ़ते हैं, सन फ्लैग के फाइनेंशियल्स भी जान लेते हैं। ये जो कंपनी है 1984 में शुरू हुई थी, इंडिया बेस्ड कंपनी है। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ इसके 1098 हैं एज पर 2021 डाटा।
दोस्तों लेटेस्ट क्वार्टर के नंबर्स देखें, दिसंबर ट्वेंटी फर्स्ट में इस कंपनी के रेवेन्यू में सेवन परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली थी। नेट इनकम में नाइन परसेंट की रिडक्शन देखने को मिलेगी। प्रॉफिट मार्जिन फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से रिड्यूस होते आपको दिखेंगे। ऑपरेटिंग इनकम में आप देख सकते हो टेन परसेंट की रैली है। तो नियरली फ्लैट ट्रेंड ही देखने को मिला था इन द दिसंबर 2021। लेकिन सितंबर 21 में इसके नंबर्स बहुत ही पॉजिटिव रहे थे। आप देख सकते हो रेवेन्यू देख लो, इनकम देख लो, मार्जिन देख लो, ऑपरेटिंग इनकम देख लो, all the parameters were growing on a year on year basis. तो पॉजिटिव ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिली थी सितंबर ट्वेंटी फर्स्ट में। और जून 21 में भी इसके नंबर्स बहुत ही शानदार रहे हैं। Revenue, income, net profit margin, operating income, all the parameters are going, growing and it these are growing very good numbers. तो आप देख सकते हो। आइए इसके आप मार्च 21 के नंबर्स देख लेते हैं, तो वो भी पॉजिटिव ही रहे हैं। तो रेवेन्यू जो है आपको 50% के हिसाब से ग्रो हो रहा है, इनकम में 81% की ग्रोथ है, ईपीएस 76% की ग्रोथ है, नेट प्रॉफिट मार्जिन में 20% की ग्रोथ है, ऑपरेटिंग इनकम में भी 130% की ग्रोथ है। सो आप देख सकते हो इसके नंबर्स बहुत ही कंसिस्टेंट आ रहे थे, लेकिन दिसंबर 21 में इस कंपनी के नंबर थोड़े जरूर आपको नेगेटिव देखने को मिले थे। आप कह सकते हो नियरली फ्लैट ट्रेंड ही देखने को मिला है। तो आइए इसके कुछ टेक्निकल जो है हम स्टडी कर लेते हैं, देख लेते हैं कि टेक्निकली इस कंपनी में किस तरह का ट्रेंड जो है वो देखने को मिल रहा है, इसके टेक्निकल लेवल क्या निकल कर आ रहे हैं, सपोर्ट लेवल क्या है, वैल्यूएशन इसकी किस तरह की है। वैल्यूएशन भी इसकी हम डिफरेंट कंपनीज के साथ कंपेयर करेंगे, देखेंगे कि इसकी वैल्यूएशन किस तरह की निकल कर आ रही है। क्योंकि दोस्तों जब आप किसी स्टॉक में INVESTMENT करते हो तो उसके फंडामेंटल जान लेना बहुत ही ज़रूरी है। फंडामेंटल के साथ साथ उस कंपनी के आपको वैल्यूएशन चेक करना भी बहुत ही ज़रूरी है। यदि कंपनी जो है वो आपको अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे मिल रही है, डिस्काउंट पे मिल रही है, तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट होता है। तो आप देख सकते हो ये जो कंपनी है आयरन सेक्टर की कंपनी है, स्टील रोलिंग में काम करती है। करंटली इसकी प्राइस जो है 120 है, आप देख सकते हो। और इस कंपनी की सबसे बड़ी हम स्ट्रेंथ देखें तो it is having high Piotroski score. तो इसके फाइनेंशियल्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। जैसे हमने आपको पहले भी बताया है, फाइनेंशियल जून में, जून 21 के, सितंबर 21 में, मार्च 21 के नंबर्स बहुत ही पॉजिटिव रहे हैं। तो financials are overall very very strong. दिसंबर के नंबर जो फ्लैट रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एक क्वार्टर के नंबर बुरे आ गए तो कंपनी बुरी हो गई। दोस्तों एक आधे क्वार्टर के नंबर यदि नेगेटिव भी आ जाते हैं तो कोई फियर करने की जरूरत नहीं होती, कोई अच्छे क्वालिटी के स्टॉक को सेल करने की जरूरत नहीं होती है। आप कंटिन्यूसली इस कंपनी की जो है परफॉर्मेंस चेक करते रहें। मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें इस कंपनी का 2171 करोड़ का है। पीई रेशो 8.47 का है, तो सेक्टर का पीई रेशो 10 का है। तो सेक्टर के कंपैरेटिवली अभी ये जो स्टॉक है आपको डिस्काउंट पे मिल रहा है। प्राइस टू बुक रेशो भी 1.42 की है, तो ये बहुत ही प्लस पॉइंट है। इसकी वैल्यूएशंस बहुत ही अट्रैक्टिव निकल कर आ रही हैं।
तो अब हम आगे बढ़ेंगे, इसके कुछ सपोर्ट लेवल भी देख लेते हैं, रेजिस्टेंस लेवल देख लेते हैं। तीन इसके रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिलेंगे शॉर्ट टर्म में 118, 122, 124। सिमिलरली तीन सपोर्ट हैं इसके 112, 110 एंड 106। पाइवोट इसका जो है 116 के अराउंड जो है वो पाया जा रहा है इन द शॉर्ट टर्म. तो शॉर्ट टर्म में कोई भी आप पोजीशन बनाना चाहते हो तो इन लेवल्स पे जरूर फोकस करें। इसके मूविंग एवरेज चेक करें तो फाइव डे से लेकर टू हंड्रेड डे तक का डाटा आपकी स्क्रीन के सामने अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंटिन्यूसली इस स्टॉक में बुलिश पैटर्न ही देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक में आप देख सकते हो इसके जो मूविंग एवरेज हैं बहुत ही बुलिश हैं, बहुत ही पॉजिटिव है। इसकी करंट मार्केट प्राइस जो है वो ऑल मूविंग एवरेज से ऊपर ही दिख रही है। पास्ट वन ईयर की परफॉर्मेंस देखें, वन वीक से लेकर थ्री ईयर की बहुत ही कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिल रही है, पॉजिटिव डाटा देखने को मिल रहा है। थ्री ईयर में इस स्टॉक में 156% के रिटर्न जो है वो देखने को मिल रहे हैं। तो आगे बढ़ेंगे दोस्तों, इसके अब हम और पैरामीटर जो है हम डिटेल में स्टडी कर लेते हैं। लॉन्ग टर्म की इसकी रेवेन्यू की ग्रोथ हिस्ट्री देखें, 17 से लेकर 19 तक इस कंपनी के रेवेन्यू में कंटिन्यूसली ग्रोथ ही देखने को मिली थी। लेकिन उसके बाद 2020 में आप देख सकते हो इसका रेवेन्यू रिड्यूस हुआ है, लेकिन 21 में इसने बहुत ही अच्छी रिकवरी भी की हुई है। अब एक पॉजिटिव इंडिकेशन है कि आने वाले 22 ईयर्स में, जो कि अब क्लोज हुआ है थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 को, उसमें इसका डाटा जो है बहुत ही पॉजिटिव रहने के चांसेस हैं। सिमिलरली नेट प्रॉफिट का डाटा भी अच्छा ग्रोथ शो कर रहा है, 17 से लेके और 21 तक इस कंपनी के नेट प्रॉफिट में ग्रोथ ही देखने को मिली है। बीच में वॉलेटिलिटी जरूर थी, लेकिन ओवरऑल ग्रोथ हिस्ट्री इसकी बहुत ही पॉजिटिव है। तो आइए दोस्तों क्वार्टरली डाटा भी एक बार चेक कर लेते हैं। पहले रेवेन्यू का डाटा देख लेते हैं। तो मार्च 21 ऑनवर्ड्स इसके रेवेन्यू में कंटिन्यूसली ग्रोथ ही देखने को मिली है, कंटिन्यूसली लीनियरली ग्रोथ देखने को मिली है। मार्च 21 में इसका जो रेवेन्यू था 555 करोड़ था, जून 21 में 667 करोड़ हो गया, आप देख सकते हो बढ़ के सितंबर 21 में बढ़ गया है और दिसंबर 21 में फिर बढ़ के 696 करोड़ हो गया है। अब इसका नेट प्रॉफिट का डाटा भी एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे जरूर आपको प्रेशर देखने को मिल रहा है, नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिल रहा है। मार्च 21 ऑनवर्ड इसके नेट प्रॉफिट में नेगेटिव ट्रेंड जरूर देखने को मिला है। तो कई कारण होते हैं दोस्तों जिसके कारण किसी कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो जो है वो नैरो हो जाता है, क्योंकि जो एक्सपेंडिचर है वो भी बढ़ जाता है, उसके कारण कंपनी का जो इनपुट कॉस्ट है बढ़ जाती है, उसके कारण भी यहाँ पे आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है। तो आइए शेयर होल्डिंग देख लेते हैं कैसे चेंज हो रहा है। जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं, एफ I Is हैं, वो अब इस स्टॉक में सेलिंग कर रहे हैं, ये आपको नोट करके चलना होगा। तो मिक्स ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Overall valuations are looking very very attractive. R O E की परसेंटेज वैल्यू 9.17 की है और T T M P E ratio इसकी 8.43 की है और प्राइस टू बुक रेशो भी इसकी की है। तो valuations are very very attractive, debt to equity ratio भी इसका ज़्यादा नहीं है, 0.11 का है। तो बहुत ही अच्छा मौका है इस स्टॉक में एंट्री करने का, लेकिन सिप के थ्रू investment करें, धीरे धीरे करके investment करें, लॉन्ग टर्म के लिए investment करें, तो ज़रूर आपको इस स्टॉक में अच्छे टारगेट मिलते देख सकते हैं। तो एक मौका है, इसकी वैल्यूएशंस बहुत ही अट्रैक्टिव हैं और फाइनेंशियल्स इसके बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। आप देख सकते हो इसका पायरोट्स की स्कोर बहुत ही हाई है, इसके फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, फाइनेंशियली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी निकल कर आ रही है। तो इसलिए ये जो कंपनी है investment क्राइटेरिया को फुलफिल कर रही है। So thanks again, we will meet you with a new video, new investment idea. अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें।